Hello and welcome friends, Microsoft Excel पर एक ऐसा reminder बनाना चाहते हैं कि 2 दिन पहले वो आपको रिमाइंड कर दे कि आपको बिल जमा करना है, लोन का बिल जमा करना है, बिजली का बिल जमा करना है। इस तरह का एक सॉफ्टवेयर आप क्रिएट कर सकते हैं। तो एक्सेल पे ये कैसे होगा, आइए चलिए देखते हैं। तो इसके लिए हमने एक यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले ऊपर में हेडिंग लिया है, कस्टमर आईडी, टाइटल लिया है, और फिर यहाँ पे अकाउंट नंबर है, फिर लोन अमाउंट है, फिर पेमेंट ड्यू डेट है और ये reminder है। reminder यानी आपको बताने के लिए कि 2 दिन बचा हुआ है, जल्दी से अपना काम कर दीजिए, बिल जमा करना हो बिल जमा कर दीजिए, जो भी करना है कर दीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले कस्टमर आईडी लिया, अलग अलग कस्टमर आईडी दिख रही है आपको, यहाँ पे अकाउंट नंबर अलग अलग दिख रहा है, फिर लोन अमाउंट है और फिर पेमेंट का ड्यू डेट है। तो ये ड्यू डेट हमने 2 दिन पहले का लिया है और एक जो ड्यू डेट है वो 2 दिन 3 दिन पहले, 4 दिन पहले का ले लिया है। तो इस कंडीशन में 2 दिन पहले वाला आपको ये रिमाइंड करके दिखाएगा, यानी रिमाइंड यानी 13 तारीख से reminder करना चालू करेगा। करंट डेट क्या है आज की? करंट डेट है 15 मई। ये देखिए यहां पर मैं दिखा रहा हूं 15 मई 2021 है। तो अभी ये करंट डेट से 2 दिन पहले रिमाइंड करेगा आपको, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं ये कैसे करेंगे, इस तरह का सॉफ्टवेयर हम कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, सबसे पहले ये हेडिंग कॉपी कर लेता हूं मैं, हेडिंग हमें चाहिए ही चाहिए, तो यहां से कॉपी कर लेता हूं यहाँ पे, ठीक है। तो यहां पे मैंने रख दिया ये सारी हेडिंग्स। अब यहां पर एक शॉर्टकट की होती है Alt HOI, इसको आप यूज करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली रिसाइज कर देता है, ठीक है। अब यहां पर कस्टमर आईडी लिखनी है तो 1 2 3 इस तरह से करके कोई भी कस्टमर आईडी आप दे सकते हैं, 4 5, ठीक है। ये 4 कर दिया, फिर 5 कर दिया। अब यहां पर आ रहा है अकाउंट नंबर, तो अकाउंट नंबर किस तरीके से देना है, अकाउंट नंबर हमें देना है, जो भी अकाउंट नंबर इनका हो ये यहाँ पे देते जाइए, ठीक है। इन लोगों का जो भी अकाउंट नंबर हो यहाँ पे आता जाएगा, ये इस तरीके से। तो ये अकाउंट नंबर भी हमने दे दिया है, देख सकते हैं आप। अब यहाँ पे देना है लोन अमाउंट, कितना कितना लोन लिया है इन लोगों ने। तो मान लीजिए किसी ने 1 लाख रुपए का लोन लिया है, ठीक है। इसी तरह से कुछ कुछ लोन अमाउंट हम यहाँ पे भर देंगे और ये इस तरीके से ये हमने कर दिया और फिर ये इस तरीके से कर दिया हमने। अब ये पेमेंट का ड्यू डेट है, तो ड्यू डेट मैं क्या क्या रखूंगा। ड्यू डेट देखिए आज 15 तारीख है, ये देख लीजिए यहाँ पे 15 मई है ना, तो 15 मई के 2 दिन पहले एक यहाँ पे रखता हूं 13/5/2021, ठीक है। ये मैंने पहली ड्यू डेट रख दी। फिर यहाँ रखता हूं 14/5/2021, ठीक है। फिर यहाँ रखता हूं 15/5/2021, ठीक है। यानी कुल मिलाकर के ये 13, 14, 15 ये तीनों डेट में रिमाइंड आपको कराएगा कि जल्दी से बिल जमा कर दीजिए। अगर मैं यहाँ पे 11 रखता हूं डेट 11/5/2021, तो ये बोलेगा अभी कोई दिक्कत नहीं है, अभी it's okay, no problem, ठीक है। आगे का मैं नहीं कर रहा, अभी हम सिर्फ 15 तक ही चलेंगे। यहाँ पे कर दिया मैंने 10/5/2021, ठीक है। ये इस तरीके से कर दिया है हमने। और अब यहां पर reminder में क्या देंगे, इफ का यूज करेंगे। इफ का यूज करना हमने आपको पहले कई वीडियोस में बताया है कैसे यूज करना है, बहुत ध्यान से समझिएगा एक एक चीज, ठीक है। तो इफ का यूज करेंगे हम इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले यहां पर if formula use किया हमने, यहां पे लगा देना है आपको एंड, ठीक है। ये एंड लगा दिया हमने, एंड जोड़ने के लिए यूज होता है। और अब उस डेट को सेलेक्ट करना है जिस डेट पर हमें ये reminder देना है, तो ये डेट सेलेक्ट कर लिया। अब कहेंगे is greater than और इक्वल टू, ठीक है, D2 is greater than और इक्वल टू किसके, तो यहां पर हम कर देंगे टुडे, टुडे यानी आज का डेट, तो D2 के लिए ये लगा दिया हमने, ठीक है। और यहां पर कर दिया -2, ठीक है। यहां पे ध्यान दीजिएगा मैंने किया है -2, कॉमा दिया, फिर D2 को सेलेक्ट करेंगे, या आप हाथ से भी लिख सकते हैं, टाइप कर सकते हैं कीबोर्ड की मदद से, ठीक है। D2 is less than और इक्वल टू, अब इस बार लेस देन इक्वल टू किया और फिर यहां लगा दिया टुडे, ठीक है। तो ये टुडे लगा दिया हमने। और अब इसमें क्या करेंगे, इसमें हम चाहे तो +2 कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां चलिए +2 कर देते हैं, कोई बात नहीं है, ठीक है। और यहां पर अब कॉमा दे करके यहां पे अब reminder भेजना है हमें, तो कॉमा देंगे और यहां पे लिख देंगे reminder is for loan, ये लिख दिया हमने, ठीक है। इस तरीके से लिख दिया। और अगर दूसरे, चूंकि इफ में दो कंडीशन होती है, ठीक है, और अगर reminder नहीं देना है तो यहाँ ओके लिख देते हैं हम, ठीक है। अगर डेट नहीं आया है तो ओके लिख देता हूं। तो ये दो चीजें हमने दे दी हैं। अब आपको यहां से सिंपली एंटर प्रेस करना है, ठीक है। तो जैसे ही एंटर प्रेस करेंगे आप तो देखेंगे यहां पर आया हुआ है reminder is for loan, ठीक है। और यहां से इसको ड्रैग करते हुए नीचे की तरफ ले आएंगे तो जिन जिन डेट्स पे reminder है उन उन डेट्स पे यहाँ पे इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए कोई कस्टमर आईडी 6 है और यहाँ पर इनका अकाउंट नंबर ये है और यहाँ पर इन्होंने भी लोन ले रखा है, कुछ भी जो भी अमाउंट हो। यहाँ पर आएंगे तो अगर मान लीजिए यहाँ पर मैं 14 कर देता हूं, 14/5/2021, तो इनको भी ये reminder अपने आप चला जाएगा। Send reminder is for loan, ये लिखा हुआ आ रहा है। अब इस पे हम क्या करते हैं, बॉर्डर लगा लेते हैं, ये ऑल बॉर्डर पे जाकर के ऑल बॉर्डर बना देते हैं, ये ज्यादा बेहतर, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से ये हमने reminder बना दिया। और कोई भी आपको इस तरह का reminder बनाना हो तो आप इजीली बना सकते हैं, ठीक है। अटेंडेंस को लेकर के भी ऐसे ही reminder बन जाएगा। उम्मीद करता हूं बात समझ में आई होगी। अगर अटेंडेंस के लिए reminder बनाना है तो इसके लिए नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। आप वैसे चाहे तो इसके आधार पर reminder वो सेट कर सकते हैं इजीली। तो अगर वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.